Hello everyone, welcome to Knowledge Point. In class 12th NCERT chemistry, we are studying alcohols, phenols and ethers. In last video lecture, we have seen the preparation of alcohols from alkenes by using the acid catalyzed hydration. And in this video lecture, we are going to discuss the another methods of preparation of alcohols from alkenes. तो चलिए स्टार्ट करते हैं आज का video lecture. Preparation of alcohols from alkenes by the method of hydroboration oxidation. Hydroboration oxidation क्या होता है? सबसे पहले hydroboration की प्रोसेस होगी, उसके बाद oxidation की प्रोसेस होगी। मीन्स ये रिएक्शन आपकी टू स्टेप रिएक्शन होने वाली है। तो देखते हैं इसमें क्या होता है, किस तरह से आप एल्कीन का यूज़ करके Alcohols प्रोड्यूस कर सकते हैं by the method of hydroboration oxidation. इसमें क्या करते हैं, एक एल्कीन लेते हैं, एल्कीन की रिएक्शन कराते हैं डाईबोरेन से। डाईबोरेन क्या होता है? एक्चुअल में बोरेन क्या है आपका बी एच थ्री होता है। बी एच थ्री भी एक स्टेबल कंपाउंड है, बट आप डाईबोरेन भी ले सकते हैं। तो ट्वाइस क्या होगा, ये ट्वाइस बी एच थ्री, आप यहाँ पे ट्वाइस लगा दीजिए, तो ये क्या हो गया, ये हो गया आपका डाईबोरेन। ये भी एक स्टेबल कंपाउंड है, तो आप कुछ भी ले सकते हैं, बोरेन ले सकते हैं एंड डाईबोरेन भी ले सकते हैं। तो जब ये डाईबोरेन एल्कीन के साथ रिएक्शन करता है तो आपको देगा क्या, ट्राई एल्किल बोरेन। और ये जो ट्राई एल्किल बोरेन है, जब इसका oxidation कराया जाता है किसके साथ, हाइड्रोजन पेरोक्साइड के साथ और in the presence of sodium hydroxide, तो मिलता है आपको अल्कोहल। रिएक्शन देखते हैं कैसे हो रहा है ये। Let us consider, आपने क्या किया, एक असिमेट्रिकल एल्कीन ले लीजिए, C H three single bond C H double bond C H. ये क्या है, ये आपकी असिमेट्रिकल एल्कीन है, क्योंकि डबल बॉन्ड के दोनों साइड में डिफरेंट वेट है, या आप कह सकते हैं different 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 number of carbon atoms are present on both sides of this double bond. तो इस वजह से क्या होगा, ये जो एल्कीन होगी वो असिमेट्रिकल एल्कीन होगी। सिमेट्रिकल एल्कीन क्या हो सकती है, जैसे C H two double bond C H two, ये क्या है, सिमेट्रिकल एल्कीन है, क्योंकि डबल बॉन्ड के दोनों साइड में सेम ग्रुप प्रेजेंट है या same number of carbon atoms and hydrogen atoms are present, that's why this is symmetrical alkene and this is asymmetrical alkene. तो अब क्या होने वाला है, ये आपने एक असिमेट्रिकल एल्कीन ले ली, इसकी रिएक्शन करा दी किसके साथ, डाईबोरेन के साथ। एक्चुअल में डाईबोरेन का फार्मूला क्या होगा, डाईबोरेन होगा आपका बोरॉन, तीन हाइड्रोजन के एटम अटैच्ड होंगे इसके साथ, सिंगल बॉन्ड एच, ठीक है। तो अब डाईबोरेन क्या होगा, ये कंपाउंड आपका इसके दो मॉलिक्यूल्स होंगे। तो यहाँ पे क्या दिख रहा है आपको, ये आपका बोरेन का कंपाउंड है और इसके दो मॉलिक्यूल ले लिए तो क्या बना दिया इसने, डाईबोरेन बना दिया। अब डाईबोरेन के अंदर टेंडेंसी होती है, क्या टेंडेंसी होती है, एच पॉजिटिव आयन को डोनेट करने की। तो एच पॉजिटिव आयन को डोनेट करने की टेंडेंसी की वजह से ये जो बोरेन है ये एक्ट करता है एज ए लेविस एसिड। तो लेविस एसिड एज ए क्या करेगा, देखिए आप, V single bond H single bond H, ये क्या करेगा, एक एच पॉजिटिव आयन को डोनेट कर देगा। और क्यों डोनेट करेगा और किसको डोनेट करेगा, देखिए आप, एल्कीन के केस में क्या था आपके पास, C H three single bond C H double bond C H two, इसकी रिएक्शन हो रही है किसके साथ, ये हो रही है आपकी reaction V single bond H single bond H single bond H, ठीक है जी। अब क्या होने वाला है, जो ये डबल बॉन्ड है इसका जो ये पाई बॉन्ड होगा डबल बॉन्ड का, ये वीक होता है तो इस वजह से ये ब्रेक हो जाएगा। अब बोरान की क्या टेंडेंसी होगी यहाँ पे, बोरान की टेंडेंसी होगी इलेक्ट्रॉन्स को अट्रैक्ट करने की। क्यों? क्योंकि इसका जो ऑक्टेट है वो इनकम्प्लीट है। इसके ऑक्टेट के इनकम्प्लीट होने की वजह से ये जो पाई इलेक्ट्रॉन्स होंगे एल्कीन के, ये अट्रैक्ट होंगे बोरान की तरफ, और ये क्या करेंगे, बोरान के साथ एक सिंगल बॉन्ड बन जाएगा। इस ये जो कार्बन है ये बोरान के साथ सिंगल बॉन्ड बना लेगा। साथ ही साथ बोरान क्या करेगा, एक हाइड्रोजन को रिमूव कर देगा। किस तरह से रिमूव करेगा, एच पॉजिटिव आयन की तरह से रिमूव कर देगा। तो क्या होने वाला है देखिए आप, सिंगल बॉन्ड किस तरह से अटैच होगा, C H three single bond C H double bond C H two, ठीक है। अब क्या हुआ यहाँ पे, ये डबल बॉन्ड था, इसका एक बॉन्ड ब्रेक हो गया, ये डबल बॉन्ड ब्रेक हो गया। ब्रेक होने के बाद इसके साथ सिंगल बॉन्ड बना लिया किसने, बोरेन ने। बोरेन के पास कितने हाइड्रोजन है, तीन हाइड्रोजन थे, एक हाइड्रोजन रिमूव हो गया। वो हाइड्रोजन कहाँ पे अटैच होगा, वो इसके साथ अटैच हो जाएगा। तो क्या बन जाएगा, C H three single bond C H two single bond C H two, और ये सिंगल बॉन्ड आएगा बोरेन के साथ, तो क्या होगा, single bond V single bond H single bond H, ये कंपाउंड बन जाएगा। और साथ में क्या रिमूव होगा यहाँ से, देखिए आप, यहाँ पे हाइड्रोजन अटैच था, वो रिमूव होके कहाँ गया, इस पे आ गया।
और यहाँ पे बॉन्ड, कार्बन ने बॉन्ड बना लिया बोरान के साथ। फिर अगेन ये जो इंटरमीडिएट कंपाउंड बना ये अगेन रिएक्शन करेगा एल्कीन के साथ, C H three single bond C H two double bond C H two, ऐसे ही तो होगा। देखिए आप यहाँ पे देखिए इसकी बैलेंसी कंप्लीट करिए, two one three one four, तो यहाँ पे क्या आएगा, सी एच आएगा, C H three single bond C H double bond C H two. तो अब देखिए ये जो बोरान का एटम प्रेजेंट है इसकी टेंडेंसी अभी भी वही सेम है। क्या सेम टेंडेंसी है, ये अट्रैक्ट करेगा पाई इलेक्ट्रॉन्स को, ये रहा डबल बॉन्ड, डबल बॉन्ड के पाई इलेक्ट्रॉन्स ये रहे, ये अट्रैक्ट हो जाएंगे इसकी तरफ, ठीक है। और बोरान से फिर क्या होगा, फिर से एक एच रिमूव हो जाएगा, फिर से एक एच रिमूव होके कहाँ पे अटैच हो जाएगा, वो यहाँ पे अटैच हो जाएगा सी एच पे, और ये जो बोरान है ये सिंगल बॉन्ड बना लेगा इस सी एच टू के साथ। तो क्या होने वाला है देखिए आप, अब क्या होगा, क्या बनेगा, एक और हाइड्रोजन रिमूव हो गया, तो क्या रह जाएगा यहाँ पे, वी एच रह जाएगा, और सेम ग्रुप और अटैच हो गया सिंगल बॉन्ड के साथ, तो क्या मिलेगा आपको, C H three single bond C H two single bond C H two का होल ट्वाइस, क्योंकि ये जो एथीन का एक ग्रुप था वो एक बार और अटैच हो गया। फिर अगेन रिएक्शन करेगा ये एल्कीन के साथ, तो अब क्या होगा, फिर से एक हाइड्रोजन का एटम रिलीज हो जाएगा, यहाँ से रिलीज होकर किस पे चला जाएगा, ये ये सी एच के पास चला जाएगा, और बोरान फिर से सिंगल बॉन्ड बना लेगा किसके साथ, इस पूरी चैन के साथ। तो क्या मिलने वाला है, ये चैन एक बार फिर से ऐड हो जाएगी, means C H three single bond C H two single bond C H two का होल थ्राइस, तीन चैन्स यहाँ पे कलेक्ट हो जाएंगी और हाइड्रोजन के तीनों एटम रिलीज हो जाएंगे। तो क्या हो गया ये C H three single bond C H two single bond C H two का होल थ्राइस बी। इसको क्या कहते हैं, this is called tri alkyl borane. अब ये जो ट्राई एल्किल बोरेन है इसका होगा oxidation. Oxidation कब होगा, इसका oxidation होता है by the hydrogen peroxide in the presence of sodium hydroxide. अब आप इसका oxidation करा दीजिए, क्या मिल गया कंपाउंड आपको, आपके पास है C H three single bond C H two single bond C H two का होल थ्राइस इंटू बी। इसका होगा oxidation, किसकी प्रेजेंस में होगा, एच टू ओ टू की प्रेजेंस में होगा, ठीक है। ये क्या है, हाइड्रोजन परऑक्साइड, साथ में क्या प्रेजेंट होगा, एन ए ओ एच प्रेजेंट होगा। अब क्या होने वाला है, अब यहाँ पे होल थ्राइस है, मीन्स जो ये एल्किल ग्रुप है उसके तीन कंपाउंड प्रेजेंट हैं, ये थ्री टाइम्स प्रेजेंट है। तो क्या करिए आप, थ्री मॉलिक्यूल्स ले लीजिए हाइड्रोजन परऑक्साइड के, जिस तरह जिससे कि ये बैलेंस बन सके।
अब यहाँ से ये जो three H two O two हैं, यहाँ से तीन ओ एच रिलीज होंगे। किस तरह से रिलीज होंगे देखिए आप, तीन ओ एच तो अटैच हो जाएंगे इसके साथ, तो क्या बनेगा यहाँ पे, यहाँ पे बनेगा C H three single bond C H two single bond C H two, और साथ में ओ एच अटैच होंगे कितने, तीन। एल्किल ग्रुप कितने हैं, तीन, तो इन दोनों क्या कर दीजिए आप, थ्री टाइम्स कर दीजिए, तो ये बैलेंस हो गया। अब क्या है, तीन ओ एच के ग्रुप और बचे, वो अटैच हो जाएंगे बोरान के साथ। देखिए तो एक्चुअल में क्या मिलेगा आपको, आपको मिल गया three C H three single bond C H two single bond C H two single bond O H. ये क्या है, meth eth prop propane one ol, one two three, तो क्या हो गया ये, ये हो गया आपका प्रोपेन वन ऑल। और क्या मिला साथ में, प्लस बोरान के साथ कितने हाइड्रोक्साइड थे, तीन, तो ये मिल गया आपको, आपके पास बी ओ एच का होल थ्राइज। तो इस तरह से आप प्रोड्यूस करेंगे बाय यूजिंग द एल्कीन्स, क्या प्रोड्यूस करेंगे, Alcohols. नेक्स्ट मेथड देखते हैं, by using the carbonyl compounds. सबसे पहले समझते हैं कार्बोनिल कंपाउंड्स होते क्या हैं। वो सारे कंपाउंड्स जिनमें single bond C single bond double bond O group present होता है, वो सारे कंपाउंड कहलाते हैं आपके कार्बोनिल कंपाउंड। एग्जाम्पल क्या हो सकते हैं इसके, एल्डिहाइड। एल्डिहाइड में भी क्या प्रेजेंट होता है, R single bond C single bond H double bond O. दूसरे क्या हो सकते हैं, कीटोन्स हो सकते हैं, R single bond C single bond R double bond O. तीसरे क्या हो सकते हैं, एसिड्स हो सकते हैं, एसिड्स में भी सेम ग्रुप प्रेजेंट होता है। तो इन सभी एल्डिहाइड्स का, कीटोन्स का और एसिड्स का रिडक्शन करके आप क्या फाइंड आउट कर सकते हैं, Alcohols बना सकते हैं। तो चलिए सबसे पहले देखते हैं by using the reduction of aldehydes, कैसे एल्डिहाइड्स का रिडक्शन करके आप अल्कोहल का प्रोड्यूस प्रोडक्शन कर सकते हैं। देखिए आप कोई भी आप एक एल्डिहाइड कंसीडर कर लीजिए, R single bond C single bond H double bond O, ये क्या है, ये एक एल्डिहाइड है। तो एल्डिहाइड क्या करेगा, ये कन्वर्ट हो जाएगा अपने करस्पॉन्डिंग Alcohols में। कब कन्वर्ट होगा, जब इसमें हाइड्रोजन का एडिशन हो जाएगा, और ये सारा प्रोसेस होता है किसी ना किसी कैटालिस्ट की प्रेजेंट में। तो यहाँ पे जो कैटालिस्ट आप ले सकते हैं वो ले सकते हैं पीडी।
पैलेडियम ले सकते हैं, निकल भी ले सकते हैं, आप कोई भी एक कैटालिस्ट यूज कर सकते हैं, यहाँ पे यूज़ कर लीजिए। देखिए आप, आपने ये ले लिया एल्डिहाइड। एल्डिहाइड का करना है आपको रिडक्शन। रिडक्शन कब होता है? रिडक्शन का मतलब होता है कि H पॉजिटिव आयंस का एडिशन। तो H पॉजिटिव आयंस का एडिशन करा दीजिए इसमें, प्लस H पॉजिटिव। तो जब H पॉजिटिव आयंस का इसमें एडिशन होगा तो क्या बनेगा? तो बनेंगे Alcohols. कैसे बनेंगे देखिए आप, H पॉजिटिव आयंस दो ले लीजिए आप, दो H पॉजिटिव आयंस क्या करेंगे, एक H पॉजिटिव आयन इस C के साथ अटैच हो जाएगा और एक इस ऑक्सीजन के साथ अटैच होगा, और ये जो पाई बॉन्ड है ये ब्रेक हो जाएगा। देखते हैं इसकी मैकेनिज्म, समझते हैं किस तरह से ये ब्रेक हो रहा है। आपने ले लिया यहाँ पे पैलेडियम एज ए कैटालिस्ट और ले लिया आपने हाइड्रोजन, ठीक है। तो हाइड्रोजन क्या करेगी, इसमें होगा H सिंगल बॉन्ड H, इसका होमोलिटिक क्लीवेज होगा, तो ये दोनों कन्वर्ट हो जाएंगे H positive and H positive. इसको आप लिख सकते हैं टू एच पॉजिटिव। तो ये H पॉजिटिव क्या करने वाला है, देखिए आप R single bond C single bond double bond हो, तो डबल बॉन्ड का जो ये पाई इलेक्ट्रॉन है ये ब्रेक होगा, ये ब्रेक होगा तो क्या होगा, ये इलेक्ट्रॉन्स अपने डोनेट कर देगा H पॉजिटिव, तो, तो ये H पॉजिटिव क्या करेगा, यहाँ पे अटैच हो जाएगा। तो एक H पॉजिटिव अटैच होगा आपका C के साथ, एक H के साथ, तो क्या बन जाएगा, देखिए आप R single bond C single bond, क्या था यहाँ पे, H था, यहाँ पे क्या था, डबल बॉन्ड के साथ O था, तो डबल बॉन्ड के साथ O था तो वो क्या बना लेगा, OH बना लेगा, और यहाँ पे क्या आ जाएगा, एक H और आ जाएगा, तो ये एक ए एच हो गया, एक एच ये हो गया, तो इसको क्या लिख सकते हैं, R single bond C H two single bond O H. तो ये आपका बन गया एक अल्कोहल, ठीक है। तो इस तरह से बाय रिड्यूसिंग द एल्डिहाइड्स आप अल्कोहल बनाते हैं। अब देखते हैं किस तरह से कीटोन्स का रिडक्शन होगा। कीटोन्स के केस में भी सेम है, आप कैटालिस्ट ले लीजिए यहाँ पे N A B H four. N A B H four में की टेंडेंसी होगी एक हाइड्रोनियम आयन रिलीज करने की, तो यहाँ पे क्या होगा, देखिए आप एन ए पॉजिटिव हो जाएगा, एन ए पॉजिटिव हो गया, और यहाँ पे क्या हो जाएगा, बी एच थ्री, ये स्टेबल कंपाउंड है तो ये अपनी स्टेबल पोजीशन अचीव करने की कोशिश करेगा और यहाँ से H पॉजिटिव आयंस रिलीज कर देगा। अब ये H पॉजिटिव आयंस क्या करेंगे, अटैच हो जाएंगे किसके साथ, देखिए आप कीटोन्स के केस में क्या होगा, R single one C single one C double one O, आपके पास प्लस क्या है, आयंस हैं, दो H पॉजिटिव आयंस हैं, तो एक H पॉजिटिव आयन इस C पे आ जाएगा, एक H पॉजिटिव आयन इस O पे आ जाएगा, पाई बॉन्ड आपका ब्रेक हो जाएगा। तो क्या मिलेगा आपको, R single bond C H single bond R, और यहाँ पे क्या मिलेगा, सिंगल बॉन्ड ओ एच, ये एल्कोहल आपको मिल जाएगा। तो इस तरह से देखा आपने एल्डिहाइड और कीटोन्स के रिडक्शन से क्या मिल रहा है आपको, एल्कोहल मिल रहा है। अब देखते हैं how to reduce acids to form alcohols. Carboxylic acid क्या होता है, बेसिकली कार्बोक्सिलिक एसिड का फार्मूला होता है R single bond C double O H, ठीक है। इसमें भी सेम ही ग्रुप प्रेजेंट है, कौन सा, single bond C single bond double bond O group present है। तो देखिए इसमें क्या होगा, सेम हाइड्रोनियम आयन अटैच्ड होंगे, एक सी के ऊपर आ जाएगा, एच ऑलरेडी अटैच है तो क्या हो जाएगा, आर सी एच टू और एक ओ एच के साथ आ जाएगा तो ओ एच हो जाएगा, ये अल्कोहल प्रोड्यूस हो गया। तो इस तरह से आपने देखा कि किस तरह से एसिड्स, एल्डिहाइड्स एंड कीटोन्स का रिडक्शन करके Alcohols का प्रोडक्शन किया जा रहा है। और इससे पहले आपने देखा था एक मेथड जिसका नाम था hydroboration oxidation मेथड। ये दो मेथड आपने देखे थे अल्कोहल प्रोडक्शन के। नेक्स्ट वीडियो लेक्चर में देखेंगे another methods to produce the alcohols. Thank you so much.